अपनी चौदह वर्ष की छोटी सी उम्र में एक बालक अपने घर से निकलकर और अपने देश को छोड़कर विदेश चला जाता है और कुछ ही समय बाद विदेश में अरबों का कारोबार स्थापित करके अरबपति बन जाता है। जी हाँ, यह कोई फिल्म की कहानी नहीं बल्कि एक सच्चाई है। यह सच किया है अमेरिका में रहने वाले अरबपति एंटरप्रेन्योर लिविंग इन सेल्स के सी ई ओ और फाउंडर Manoj Bhargava ने। Manoj Bhargava महज चौदह वर्ष की छोटी सी उम्र में भारत को छोड़कर अमेरिका में चले गए थे और वहां उन्होंने कई सफल कारोबार खड़े किए और वह अब एक बिलियन की कंपनी बन चुकी है और अमेरिका में प्रमुख अरबपतियों में शुमार है। Manoj Bhargava एक बिलियनियर एंटरप्रेन्योर तो है ही, साथ ही साथ में वे इसलिए भी प्रसिद्ध है क्योंकि उन्होंने अपनी संपत्ति का निन्यानवे फीसदी हिस्सा सामाजिक कार्यों के लिए लगा दिया है। बिलियनियर बनने के बाद में Manoj Bhargava का मन कुछ और अलग करने के लिए बेचैन हो रहा था, जिस वजह से वे अब अपने billions in change के द्वारा भारत सहित पूरी दुनिया में बदलाव लाने के मिशन में लग गए हैं। Manoj Bhargava उन चंद लोगों में शुमार हैं जो धन की अंधाधुंध दौड़ में यकीन नहीं रखते और जिनके लिए सफलता के मायने इस दुनिया में कुछ सार्थक करने में हैं। परोपकारी हृदय के धनी Manoj Bhargava ने करीब अपनी चार अरब डॉलर की संपत्ति का निन्यानवे फीसदी हिस्सा ऐसे समाधान तलाशने में लगाने का संकल्प लिया है जिससे दुनिया को बचाया जा सके। बिलियनियर Manoj Bhargava कौन है? आज Manoj Bhargava का परिचय एक एंटरप्रेन्योर, परोपकारी और billions in change आंदोलन के फाउंडर के रूप में लिया जाता है। Manoj Bhargava का जन्म सन उन्नीस सौ तिरपन में लखनऊ के उत्तर प्रदेश में हुआ था। Manoj Bhargava सिर्फ चौदह साल की उम्र में ही अमेरिका चले गए थे। इसके बाद फिलाडेल्फिया और पेंसिल्वेनिया में ये पले बढ़े। हालांकि उन्होंने एक साल प्रिंसटन स्कूल में पढ़ाई करने के बाद उसे छोड़ दिया और उसके बाद कई सालों तक भारत और अमेरिका के आध्यात्मिक अध्ययन में लगे रहे। वर्ष उन्नीस सौ नब्बे में भार्गव ने एक प्लास्टिक कंपनी की स्थापना की, जिनको उन्होंने बाद में प्राइवेट इक्विटी फर्म को बेच दिया, लेकिन तब तक करीब उसकी बिक्री दो करोड़ डॉलर तक पहुंच चुकी थी। इस पैसे से उन्होंने एक उपभोक्ता उत्पाद कंपनी लिविंग इन सेल्स की शुरुआत की, जिसके द्वारा दो हज़ार चार में लाए गए चार ओवर एनर्जी ड्रिंक को ज़बरदस्त सफलता मिली। यह एनर्जी ड्रिंक अमेरिका में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध और बिकने वाला ब्रांड है। अमेरिका जाकर बिलियनियर कारोबारी बन जाने के बाद भी कुछ न कुछ ऐसा था जो Manoj Bhargava को बेचैन कर रहा था। मन के कोने में कहीं ना कहीं कुछ अलग करने का धुन सवार था। इतना बड़ा कारोबार होने के बावजूद परोपकार और समाज की सेवा के प्रति उनका रुझान बढ़ता गया, जिस कारण से उसी समाज सेवा ने उन्हें आज इतना बड़ा बदलाव करने के लिए प्रेरणा दी। बदलाव के बारे में वे कहते हैं कि किसी न किसी को तो बदलाव करने के लिए आगे आना ही होगा, फिर मैं ही क्यों नहीं। किसी न किसी को तो पूरे देश और दुनिया को बदलना ही होगा। किसी न किसी को तो पूरे देश और दुनिया को बदलने के लिए कदम आगे बढ़ाने ही होंगे। billions in change मिशन के तहत ऐसे इनोवेटिव साइकिल तैयार की जाएगी जो भारत के ग्रामीण इलाकों में एक नई क्रांति का आगाम कर सकती है। यह साइकिल मुफ्त में बिजली देगी। इसमें लाइट जलाने, छोटे पंखे चलाने और मोबाइल फ़ोन चार्ज करने जैसी चीज़ें शामिल हैं। जाहिर है कि इन सब के लिए कोई बिजली बिल नहीं देना होगा और किसी भी तरह का ईंधन खर्च नहीं होगा और न ही प्रदूषण बढ़ेगा। इनोवेशन के दूसरे चरण पर मिसल ऐसे उत्पाद लाने के जोर में है जिससे दुनिया के सार्थक बदलाव लाया जा सके। इसके तहत ऐसे उत्पादों को तैयार करने व विकसित किया जा सकता है जिससे जल, ऊर्जा और स्वास्थ्य से जुड़ी समस्याओं का समाधान हो सके। दुनिया में करीब एक दशमलव तीन अरब लोग हैं जिनको बिजली नहीं मिल पाती।
मुफ्त बिजली की इस हाइब्रिड स्थिति साइकिल में इस जनसंख्या को ही बिजली मुहैया कराने के उत्पाद के रूप में लाया गया है। Manoj Bhargava कहते हैं, मुझे पूरा भरोसा है कि यह इनोवेशन सार्थक साबित होगा और इसका भारत के करोड़ों लोगों पर स्थायी असर होगा। जिस तरह आज Manoj Bhargava किसी सरकार पर निर्भर नहीं है, बल्कि खुद ही अपने दम पर बदलाव का प्रयास कर रहे हैं। अगर इसी तरह सभी राष्ट्रों की सरकारें Manoj Bhargava का साथ दें तो पूरे विश्व में एक सार्थक परिवर्तन देखने को मिलेगा। Manoj Bhargava की तरह अगर अन्य संपन्न लोग भी इस बदलाव में शामिल हो जाएं तो सब कुछ संभव है। एक उदार और परोपकारी व्यक्ति Manoj Bhargava जी के इस अद्भुत मुहिम के लिए हमारी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं।